वणक्कम, सत श्री अकाल, नमस्कार। मैं हूं क्रिकेट का कहानीकार, आप लोगों का दोस्त Sunil Taneja. स्वागत है एक बार फिर से आपका सुनील के सूत्र में।
ਗੁਰਦਾਸ ਮਾਨ ਦਾ ਛੱਲਾ ਤੇ ਵਿਰਾਟ ਕੋਹਲੀ ਦਾ
ਤੁਹਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਲੱਸੀ ਮਿੱਠੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅਫਗਾਨੀਆਂ ਦੀ ਜਲੇਬੀ ਵੀ ਮਿੱਠੀ ਹੈ।
ਓ ਭਾਜੀ, ਓ ਭਾਜੀ, ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਤੀਜੀ ਵਾਰ ਭੰਗੜਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਜੇ।
भाई भारतीय टी ट्वेंटी महासंग्राम चल रहा है और जबरदस्त कमाल के बेहतरीन मैचेस हो रहे हैं। आज भी दो मुकाबले हैं, राजस्थान के सामने लखनऊ है, Mumbai के सामने Gujarat है। दो जबरदस्त मैच है और इन मैचेस का कहानियों के नजरिए से क्या महत्व है, आइए दिल खोल कर उनकी बात करते हैं। सबसे पहले बात करता हूं मैं राजस्थान और लखनऊ के मैच की। बड़ा प्यारा सा मीठा सा मैच होने वाला है। राजस्थान जाइए, लखनऊ जाइए, वहां दावत ही दावत होती है, व्यंजन ही व्यंजन होते हैं, मीठे भी, नमकीन भी, खट्टे भी, और दोनों शहरों का, दोनों राज्यों का अपना अलग-अलग जायका है। इस मैच का जायका क्या है, इस मैच की कहानियां क्या हैं, मैं भारी भरकम आंकड़े नहीं फेंकने वाला, मैं बहुत ज्यादा प्रेडिक्शन प्रीव्यू नहीं करने वाला, सिर्फ छोटी मोटी प्यारी प्यारी नन्ही मुन्नी कहानियां बताने वाला हूं। राजस्थान के दृष्टिकोण से बात करूं तो सीजन वन के चैंपियन बने थे। किस किस को याद है उस टीम में कौन कौन सा खिलाड़ी था, कौन कोच थे, क्या वो टीम फेवरेट थी, क्या नहीं थी। पहला चैंपियन हमेशा एक ही बार बनता है भाई, उसके बाद कितने सीजन हो जाएं, जब भी बात की जाती है कि पहला चैंपियन कौन, तो एक ही नाम याद आता है और वो राजस्थान की टीम है। पर उसके बाद जो दूसरी कहानी वो ये कि उनका इंतजार, उनकी प्रतीक्षा बहुत लंबी हो गई है, दूसरी ट्रॉफी का उनको इंतजार है। तो क्या एक जीत के साथ मधुर मीठी वो, आ, राजस्थान की मीठी लस्सी जैसी शुरुआत वो कर पाएंगे? ये उनके लिए पहली कहानी है, उनके लिए पहली चुनौती है। दूसरी बहुत बड़ी कहानी जिस पे आपकी नज़र भी होनी चाहिए, मेरी नज़र भी होनी चाहिए, वो नाम है खिलाड़ी का यशस्वी जायसवाल। जायसवाल जैसलमेर से लेके कहां कहां तक उन्होंने लंबे लंबे छक्के मारे हैं। पिछले सीजन में बेहतरीन बैटिंग की थी, बड़े बड़े सिक्स लगाए, एक ओवर में तो शायद पांच चौके भी जड़े थे। फिर जब उनको India की कैप मिली, वेस्ट इंडीज के सामने पहले ही मैच में सेंचुरी बना दी, फिर इंग्लैंड के खिलाफ दो डबल सेंचुरीज लगातार बनाई, और मुझे नहीं याद किसी बैट्समैन ने जेम्स एंडरसन को लगातार तीन छक्के लगाए हों जो उन्होंने लगाए। शोएब बशीर को लगाए तो ठीक है, पर पिछले सीजन से लेके इस टी ट्वेंटी लीग के सीजन तक जायसवाल ने जबरदस्त बैटिंग की है, मैच्योरिटी दिखाई है, हर फॉर्मेट में चले हैं। तो ये मेरे लिए राजस्थान का एक सबसे बड़ा तुरुप का इक्का होने वाला है, सबसे महत्वपूर्ण कहानी होनी चाहिए। और इस कहानी का दूसरा एंगल, दूसरा पहलू यह है कि क्या इस बार वो नारंगी टोपी ले पाएंगे जो पिछली बार ShubmanGill के पास थी। काफी करीब थे, बेहतरीन बैटिंग जायसवाल ने पिछली बार भी की थी, पर ओपनर आप भी हैं तो लंबी पारी खेलने का मौका है। क्या ऑरेंज कैप, नारंगी टोपी उनको मिल सकती है? ये एक देखने लायक कहानी होने वाली है।
तीसरे खिलाड़ी जो तीन चार पांच सीजन से लगातार नजर आ रहे हैं, अब तक वो प्रदर्शन नहीं कर पा रहे जो उनको खुद से उम्मीद थी। फैंस के साथ उनका रिश्ता बड़ा खट्टा मीठा सा रहा है। नाम है रियान पराग, आते हैं असम से। पिताजी का नाम पराग दास साहब, वो खुद एक फॉर्मर क्रिकेटर रहे हैं। माताजी का नाम मिठू बरुआ, वो स्विमर रही हैं, नेशनल चैंपियन, दो रिकॉर्ड उनके नाम रहे हैं। पुत्र ने अब तक इस टी ट्वेंटी प्रतियोगिता में, भारतीय टी ट्वेंटी महासंग्राम में बड़ा काम नहीं किया, लेकिन जो अभी कुछ महीने पहले सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, जो घरेलू टी ट्वेंटी ट्रॉफी होती है, उसमें शानदार काम किया। सबसे ज्यादा रन बनाए 510, स्ट्राइक रेट उनका 170-180 के आसपास था और 11 विकेट लिए सो अलग, यानी कि हालिया फॉर्म काफी अच्छी है और मुझे ऐसा लगता है कि उनको स्टार्टिंग 11 में जगह मिलेगी, शुरुआती मैचेस में एज एन ऑलराउंडर जगह मिलेगी। एक बड़ा सीजन रियान पराग से निकलना चाहिए और फिर विकेट लेके जो वो बीहू करते हैं ना, आहा ऐसे ऐसे, मुझे याद है मैंने भी कॉलेज में बीहू किया था, बड़ा मुश्किल सा डांस है, ऐसे ऐसे हाथ घुमाने पड़ते हैं अपने कुछ दोस्तों के साथ। अब वो बाद में स्टेज पे हम कर नहीं पाए थे, कुछ बात हो गई थी, लेकिन मुझे उस बीहू डांस के देखने की भी उम्मीद है कि रियान पराग ये काम करें। आहा मजा आता है। अगली कहानी क्या है? वो कहानी है युजवेंद्र चहल के दृष्टिकोण से। अचानक से वो भारतीय परिदृश्य से गायब हो गए हैं। यहाँ बड़ा अच्छा खेलते हैं, लेकिन जब फिर वर्ल्ड कप की टीमें आती हैं तो उनका नाम नहीं दिखता, उसके बाद भी उनका नाम नहीं दिखता, और सारे स्पिनर आते हैं, चलते रहते हैं। और अब तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी आने वाला है, लगातार सारा साल क्रिकेट होती है, तो युजी चहल ज़रूर चाहेंगे कि थोड़ी चहल पहल वो मचाएं, थोड़ा सा और बेहतर परफॉर्म करें, फिर वो कहीं पर्पल कैप के दावेदार बने, फिर टीम India के उस 11 खिलाड़ियों में या कम से कम स्क्वाड में अपनी जगह बनाने की कोशिश पूरी करें। अगली कहानी संजू Samson के दृष्टिकोण से है। इंडियन टीम में बहुत मौके मिले हैं, बहुत खिलाड़ियों के फेवरेट हैं, कुछ एक लोग उनको ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन संजू Samson, इनको मैं पंजाबी में कहता हूं सियाणा Samson, जो समझदार खिलाड़ी है, जो एकदम ठंडे दिमाग वाला खिलाड़ी है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप इनकी भी नज़रें होंगी, अपना बेहतरीन प्रदर्शन करने पे इनकी भी नज़रें होंगी। तो इन दोनों खिलाड़ियों के पास, युजी चहल और captain Samson साहब के पास मौका है कि यहां बेहतर काम कीजिए। और जो इतने दावेदार, लिस्ट पूरी बनी हुई है दावेदारों की, उन दावेदारों की सूची में अपना नाम ऊपर लेकर जाएं। सामने लखनऊ की टीम है भाई, कई बार मुझे लखनऊ जाने का मौका मिला है और क्या खाना होता है वहां पर, मतलब मैं तो खैर शाकाहारी हूं, लेकिन वो शाकाहारियों के कबाब भी वो जो पराठे में लगा के रोल बना के देते हैं प्रभु, और जो भांति भांति की चाट है और जो अवधी दाल है, खाना मंगवाओ यार, बहुत भूख लग रही है। तो बहुत ही कमाल की टीम है, बड़ा लजीज इनका अंदाज है खेलने का भी। अब नए कोच आ गए हैं जस्टिन लैंगर साहब, ओहो, इनके तो नाम में ही लंगर है, खाना मंगवाओ यार, भूख लग रही है। तो लंग, लैंगर साहब के साथ ये टीम क्या करेगी, ये सबसे पहली बात है। पिछली बार जीजी साहब थे, जीजी साहब अब कहीं और चले गए हैं कलकत्ते की टीम में, उसकी बात भी हमने कर ली है, आगे भी करेंगे। तो लैंगर साहब के साथ ये टीम कहाँ तक जा सकती है, ये सबसे पहली बात है। और दूसरी बात जो हम उधर Samson के लिए कर रहे थे, यहाँ KL Rahul के लिए कर रहे हैं। कहाँ बैटिंग करेंगे, ओपनर आएंगे या नंबर तीन नंबर चार पे आएंगे? क्योंकि कहीं ना कहीं दिमाग में ये चल रहा होगा कि टी ट्वेंटी world cup के लिए मैं भी अपनी जगह पक्की करूं प्रभु। पर इंडियन टीम में ओपनर का स्लॉट है नहीं खाली, वहां बहुत से दावेदार हैं, rohitsharma भी हैं, यशस्वी जायसवाल भी हैं, ShubmanGill भी हैं, और भी एक दो दावेदार निकल आएंगे। तो आप क्या नंबर तीन नंबर चार यहां बैटिंग करके वहां इंडियन टीम के लिए अपना दावा पक्का करने की कोशिश करेंगे? जैसे ऋषभ पंत ने ग्लव्स पहन लिए थे भाई, अभी कल हुए मैच में हमने उम्मीद नहीं की थी कि वो ग्लव्स पहनेंगे, कीपिंग करेंगे, पर नजरें उनकी भी इंडियन टीम में वापस आने पे हैं। यानी कि कंपटीशन ब्रो, कंपटीशन, प्रतियोगिता ही प्रतियोगिता। इंडियन टीम में एज अ विकेट कीपर आना ज्यादा आसान है या यूपीएससी का पेपर क्रैक करना ज्यादा आसान है, बताइए नीचे कमेंट्स में। अगली कहानी क्या हो सकती है लखनऊ के दृष्टिकोण से? एक और स्पिनर, एक और वो खिलाड़ी जो भारतीय टीम में ठक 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 दस्तक दे रहा है, नाम है रवि बिश्नोई, मिष्टी दोई। क्या ये वैसा प्रदर्शन मीठा मीठा कर पाएंगे टी ट्वेंटी world cup के लिए? क्या ये एप्लीकेशन चिट्ठी लगा पाएंगे यहां अच्छा प्रदर्शन करने के बाद? तो ये थी पहले मैच की कहानियां। अब बात करता हूं दूसरे मैच की। दूसरा मैच है Mumbai और Gujarat के बीच में, और इस मैच की कहानियां, ओह, जैसे Mumbai का वड़ा पाव, जैसे Gujarat का फाफड़ा जलेबी, खांडवी ढोकला हांडवो, मतलब ये एक और लजीज मैच होने वाला है। मैच की पहली अपेरेंट बड़ी सर्वविदित कहानी, Hardikpandya Mumbai से निकल के Gujarat में गए, एक बार ट्रॉफी जीती, एक बार फाइनल पहुंचे, वापस फिर Mumbai में आ गए और कितने करोड़ों की डील हुई भाई। उन्होंने कैमरन ग्रीन को वहां भेजा ताकि पैसा मिले, फिर वो पैसा इनको दिया ताकि Hardikpandya आए, और Hardikpandya के आने के बाद अनाउंस कर दिया Mumbai ने कि वो हमारे सरपंच होंगे, वो हमारे captain होंगे। तो ये सबसे पहली कहानी है कि Hardikpandya उस टीम के पास वापस आ गए हैं जिनके साथ वो खेले, जिनके साथ वो निखरे, फिर उस टीम के खिलाफ खेल रहे हैं जिसके साथ वो एज अ captain चैंपियन बने। तो दो बड़ी रोचक कहानियां हैं Hardik के दृष्टिकोण से। तीसरी कहानी सबसे रोचक यह है कि rohitsharma, जिनके अंतर्गत, जिनके अंडर खेल के Hardikpandya टी ट्वेंटी के इस प्रतियोगिता के लीग के बड़े सुपरस्टार बने, वो rohitsharma अब Hardik के अंडर खेलेंगे। इक्वेशन कैसी रहेगी? हमने जो सोशल मीडिया पे तस्वीरें देखी, वहां जादू की जफ्फी डाल रहे थे Hardik Pandya rohitsharma को। पर ये जफ्फी कितनी ऊष्म है, कितनी वार्मथ है इस जफ्फी में, कितनी इसके अंदर फॉर्मेलिटी है और कितनी इसके अंदर रियलिटी है, मुझे नहीं पता। वो इक्वेशन इन दोनों की मैदान में देखने पर ही बनेगी। पर rohitsharma ऑल सेड एंड डन, जितने मैं लोगों से बात करता हूं, पूर्व क्रिकेटर से या यहां वहां लोगों से, बहुत सुनने में आता है और यह बात सच भी है कि rohitsharma बड़े खुले दिल के खिलाड़ी हैं। वो स्टंप्स कैंप पे, स्टंप्स माइक पे जो भी कुछ बोलते हैं, वो पता चलता है कि जो उनके दिल में है वही उनकी जबान पे है। ऑफ द फील्ड बहुत बहुत सपोर्ट करने वाले वो captain हैं। आर अश्विन की आपने कहानी पढ़ी होगी कि जब वो राजकोट टेस्ट से उनको घर जाना पड़ गया, rohitsharma ने चार्टर प्लेन करवा के दिया और कहा चिंता मत करो, आप जाओ, हम आपके साथ हैं। तो rohitsharma दिलदार हैं, बड़े दिल के खिलाड़ी हैं। वही बड़ा दिल उम्मीद करते हैं कि वो hardikpandya के लिए भी दिखाएंगे, उनको सहायता देंगे, उनको और बेहतर captain बनने में सहायता करेंगे। पर यह एक रोचक कहानी है। तीसरी कहानी, अ, Mumbai के दृष्टिकोण से यह है कि पता लग रहा है कि सूर्य कुमार यादव पहला मैच नहीं खेल रहे, बहुत फिट नहीं है, तो उनकी जगह कौन आएगा, वो एक बात। और जब स्काई वापस आएंगे तो स्काई में, आसमान में, पाताल में, ज़मीन में कितनी गेंदें पहुंचाएंगे और किस किस एंगल से पहुंचाएंगे, वो आप भी देखना चाहते हैं, मैं भी देखना चाहता हूं। Gujarat में हम क्या देखना चाहते हैं? Gujarat की सबसे बड़ी कहानी, गबरू पंजाब दा, सरपंच Gujarat दा, यानी कि लड़का है पंजाब का, captain है Gujarat का, नाम है ShubmanGill, जीतता है सबके दिल। अब captain है, अब आपने hardikpandya की जगह ली है, उन्होंने दो बार टीम को फाइनल पहुंचाया, एक बार जितवाया। वो लेगेसी, वो कहानी आपको आगे लेके जानी है जिसके नायक Hardik थे, उसके सूत्रधार अब गिल को बनना है। और बाय द वे, इसी ShubmanGill ने पिछले सीजन क्वालिफायर में इसी Mumbai के खिलाफ एक सौ उनतीस रन बनाए थे, जो अब तक किसी भी बैटर का प्लेऑफ में सबसे बड़ा स्कोर है। वाह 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 वाह, एक आंकड़ा तो देना बनता है। देखो, मैंने कहा था मैं आंकड़े नहीं दूंगा, ये एक आंकड़ा तो देना बनता है। और उसी Mumbai के खिलाफ अब Hardik, या उसी Mumbai के खिलाफ अब ShubmanGill अपनी कैप्टनसी डेब्यू कर रहे हैं, तो बहुत बड़ा मौका है, ये बहुत बड़ी कहानी है। वैसे भी फाजिलका वाले लड़के मतलब, ठीक काम कर जाते हैं। अगली कहानी क्या है? Hardikpandya की जगह वो ऑलराउंडर, वो फिनिशर कौन भर पाएगा, ये बहुत देर से चर्चा हो रही है। क्या शाहरुख खान वो काम कर पाएंगे? क्या अफगान इंपोर्ट अजमतुल्ला उमरजई वो काम कर पाएंगे? या विजय शंकर, जिनका पिछला सीजन बहुत बढ़िया रहा था, विजय शंकर कांटा लगे ना कंकर, कौन इनमें से वो होगा जो hardikpandya की कमी, उनकी जगह को भरेगा?
और बहुत बड़ी कहानी, मोहम्मद शमी इस सीज़न में नहीं खेल पाएंगे, ऑपरेशन हुआ है टखने का। पिछले सीज़न 28 विकेट आपने लिए थे, पर्पल पैच, पर्पल कैप सब कुछ आपका था, तो उनकी जगह वो विकेट्स लेने वाली कमी कौन सा खिलाड़ी भर पाता है, कौन जिम्मेदारी उठाता है, ये कहानी है मेरे लिए। आप लोगों के लिए इन दोनों मैचेस की क्या कहानियां हैं प्रभु लोग, पूरा कमेंट सेक्शन आपका है, अपनी कहानियां बताइए और इस कहानीकार को फिलहाल दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद।